देखे कंचन लगातर बहराइच के महसी इलाके में आदम खुर बेडियों का आतंक बना हुआ है जिसके चलते वो अब दोबारा से जानलेवा हमला करते हुए नजार आ रहा है आज लगातर दूसरा दिन है जब बीती रात को इन बेडियों ने दो गाओं में हमला किया और पर अटैक किया ये अटैक करीब 12 बजे रात में हुआ है और उसके बाद एक जो गरेट ही गुर्दत तसीक पूरवा है वहां पर एक अंजली नाम की मासूम पर हत्या कर हमला कर उसे मौत के घाट उतार दिया है जिसके चलते पूरे इलाके में दैसत है इस वक्त हम बात करे इनके पुत्र मौजुद हैं क्या नाम है आप कहां के रहने वले मेरा नाम मंसा राम है हमारा घर ग्राम बारभी घाट अखला खोटिया अर्दी के रहने वले मंसा राम जी ये पूरी घटना कैसे हुई कब हुई और कहां थे आप लोग वूस वक्त मेरी माता जी घर में सो ही थी इनको बातों मेरे प्थम लगा तो बाहर नगी दर्वाजा खोला इसके बादस को बंद किया को बंद करने में थोड़ा टो दर्वाजा सही से नहीं बन इवर अशी से हखाया ये कुछ किया हम वहाँ पर नहीं थे थे विति माता जी घर ती लिए में हमला किया दर्व तो जैसे कि आपने सुना कि जो भेडिया है वो कमजोड दारवाजे का फाइदा उठा कर यहां पर पहुंचा था माता जी कैसे यह पूरा घटना हुआ कब भेडिया आया था किसे साथे दस मजे पैसा का गई थी पैसा आपके आई अंतर फिन गई नेटी वहां पे डटना रखा था रस् likes पन्ले में बाद रख्णि नहीं नक्ती अर रस्किबाम थ्या तो टो ड़ारा कुप है पत करह नहीं कहां रख रहा है उपकरा रहा है जानमेरी आख लगी अंबा जराम दे पनले में एक पनला दर्वाजा खुल गया एक नहीं खुला बेवी नठी नाम दिया फीच का वहल नया डार दिया तब थोड़ा जब धीना परा तब हम चिल लाई पई तब परोशियों नहीं दोड़ों इसको लड़की के मुझे बुझे बुझे राजा जैसा की कंचेन आपने सुना कि ये माता जी बता रही है कि ये देर रात घर से बाहर निकली थी पेसाब करने के लिए उसके बाद इनों ने दरवाजा बंद किया लेकिन इनका दरवाजा कमजोर था जिसके चलते कुछी देर बाद ये भेडिया घर में इंटर किया और सीधे इनकी गर्दन पर अटेक किया जब इनों ने बचने के लिए वहाँ पर सोर मचाया तब जाकर वो वहाँ से भागा इस बेडिये का सबसे पहला टार्गेट जो है वो सिर्फ और सिर्फ मासूम बच्चे हैं यही कारण है कि करीब 11 से 12 के बीच में इस हमले के बाद चार बज कर दो कि अगर्ण जाहां बीते कई दिनों से वन भाग जुद दस्तर पर पूरे इलाके को उसने काड़न आफ किया था घेरबंदी की थी और वहाँ पर सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा था लेकिन बीते रवीवार को कहीं न कहीं वन भाग कि इस ऑपरेशन में भी काफी धिलाई देखने के मिली लगातार हम लोगों ने अधिकारियों से समपर किया तो उनका ये कहना था कि हम जरूर एक नई रणनीत के साथ द ड्रोन केमरे उनके तोरह स्कैन किये जाने के बावजूद बार बार भेडिये का वन भाग के घेरे से निकल जाना कहीं न कहीं चिंता का सबब है और देखसत का भी सबब है क्योंकि आपने देखा कि लगातार भेडिया हमला कर रहा है जिसके चलते आज एक बची की मौत हु और अगर ये नहीं किया जाएगा तो इसी तरह हमले और मौतों का सिल्चला जारी रह सकता है जिसको देखते हुए क्योंकि एक बार फिर आज जो हमला हुआ है उसमें दस्वी मौत ये हुई है बेडिये के हमले से जिसको लेकर कहीं न कहीं प्रेशाशन और विन भाग के भी ह पर फूले हैं और अब एक बार उमीद जताई जा रही है कि अब से कुछ दिर बाद वो संबद्धित अलाखे में जाकर फिर हुआ है पावा साहे मंजूर दा रहा है कहां जाई भाए हमारी बच्चा हमां सुना चले कि हमाही राद लेगे हमारे हाटे ने हमारे हाटे ने हम हां भाई भाई अपने बच्चा का यह घटना खैरनिया टैप्रा की है तो टैप्रा में घायल किया है तो उस महिला का इलाज चल रहा है उसका यह रहता है कि 5-6 दिन के बाद वो अपनी अक्टिविटी शुरू करता है तो इस वजह से वो अलग गाउं है तो इसमें अभिय कर इसमें पता है तो जब कर दो इसमें प्राइब हो इसमें बच्चर को उव कर च अपने अबाद से स्टी अवी जच कर एदिव पका डायल के अबवाद से तो यार झाल, जा जाओ जाओ झाल, तान। जार जाओ, जाओ, उार जाओ, जार जाओ, जाज़ कालना दो डान। जाए, ठाही, मुड़ीजू दानी है। कर दोर्ड कर दो पर्द कर दो कर दो कर दो गजे एक। झाल झाल झाल